हेलो दोस्तों, एक बार दोबारा से आप सभी का स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल पर। चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करने के लिए दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों, किसी ने नीचे कमेंट किया था और वह पूछ रहे थे zenith healthcare stock के बारे में। तो दोस्तों, इस स्टॉक के बारे में आपको थोड़ा बता देना चाहता हूँ, ये स्टॉक आपको क्या करना चाहिए और जिस प्राइस में अभी ट्रेड कर रहा है, तेरह रुपये के आसपास ट्रेड कर रहा है, लोअर सर्किट में लगातार नीचे गिर रहा है और पंद्रह रुपये का हाई लगा के नीचे गिर रहा है। तो मेरे हिसाब से यार, अगर आपने दस रुपये के ऊपर स्टॉक अगर आपने बाई किया किसी ने भी, तो अगर आपको जब भी मौका मिलता है ना, आप इससे सबसे पहले एग्जिट करो, क्योंकि पंद्रह रुपये और पैंतीस पैसे, समझ पा रहे हो ना, ये स्टॉक पैंतीस पैसे के आसपास ट्रेड करता था दो हज़ार अठारह, दो हज़ार अठारह के आसपास, और एक रुपये के आसपास जब covid hit हुआ था तब वहाँ ट्रेड कर रहा था। तो एक वाली चीज़ पंद्रह रुपये हो गई, तो कम से कम एक वाली चीज़ अगर पंद्रह रुपये हुई है तो कम से कम ये सात और आठ रुपये तो आएगा एक बार स्टॉक। तो एक बार यहाँ पर अगर आपके पास है तो एग्जिट मार लो। हाँ, लेकिन अगर किसी ने लॉन्ग टर्म के लिए इसको इन्वेस्ट किया है, वो भी अगर इन्वेस्ट किया है इस प्राइस के आसपास जो निकल के आता है तीन रुपये और चार रुपये के आसपास, तो भाई इस पर आप बने रह सकते हो, ठीक है। लेकिन अगर हाल फिलहाल में आपने बाय किया है तो एग्जिट मारो अभी के अभी, जैसे आपको मौका मिलता है। अब बात कर लेते हैं इसके प्रॉफिट एंड लॉस के बारे में। ये तो चार्ट हो गया। तो अगर आप प्रॉफिट का देखोगे फाइनेंशियल ट्रेंड, तो देख सकते हो रेवेन्यू लगातार इंक्रीज़ हो रहे हैं, अच्छी बात है, कंपनी के रेवेन्यू अच्छे हो रहे हैं। और अगर आप प्रॉफिट भी देखोगे दोस्तों, तो प्रॉफिट में भी लगातार एक अच्छी खासी अच्छी खासी इंक्रीमेंट आपको देखने को मिल रही है। और अगर आप इसका जो प्रॉफिट देखोगे, ऑलमोस्ट एफ आई नाइनटीन का जो प्रॉफिट है वो चौदह लाख के आसपास था, और जो एफ आई ट्वेंटी का प्रॉफिट है वो सत्तावन लाख के आसपास के, के आसपास था। मतलब ऑलमोस्ट तीन गुना जंप आया है, बहुत अच्छी बात है, राइट। इसी वजह से ये स्टॉक काफ़ी अच्छा लग रहा है। ये मुझे अच्छा नहीं लग रहा है, ये प्रमोटर्स को अच्छा लग रहा है। देखो आप प्रमोटर्स अगर आप देखो देखते हो तो अगर आप प्रमोटर्स देखते हो दोस्तों स्टॉक में, तो प्रमोटर्स ने दो हज़ार अठारह से ये स्टॉक होल्ड कर रखा है ट्वेंटी एट परसेंट से ज़्यादा प्रमोटर्स ने, ठीक ठीक है। और दिसंबर दो हज़ार बीस चल रहा है, इनकी होल्डिंग का न्यू अपडेट आया है और सेम नंबर उन्होंने अभी तक होल्ड करा हुआ है, मतलब एक भी शेयर प्रमोटर ने बेचा नहीं है। इसका मतलब स्टॉक का प्राइस दो हज़ार अठारह में ट्रेड करा था पैंतीस पैसे, पैंतीस पैसे वाली चीज़ पंद्रह रुपये हो गई ऑलमोस्ट। ये स्टॉक उनको इतनी अच्छी रिटर्न दे के गया, ना उन्होंने कुछ बाय किया, प्रमोटर की होल्डिंग बढ़ाई, ना उन्होंने बेचा, मतलब जो होल्डिंग उनकी थी कांस्टेंट है। अगर ये अपनी होल्डिंग कुछ बेच देते हैं नेक्स्ट कुछ क्वार्टर्स में, तो डेफिनेटली आपको थोड़ा वरीड होना चाहिए और स्टॉक डेफिनेटली नीचे आ सकता है। अगर ये नहीं बेचते हैं तो आप भी अपने स्टॉक को होल्ड कर सकते हो, बने रह सकते हो थोड़े लंबे टारगेट के। लेकिन अगर शॉर्ट टर्म में अगर आपने अभी बाय किया है दस रुपये के ऊपर, तो भाई चिंता का विषय है। लेकिन अगर आपने दो या तीन रुपये में बाय किया है तो भाई बने रहो, स्टॉक इसकी स्टोरी अच्छी हो सकती है, क्योंकि कंपनी कुछ लास्ट जो दो तीन क्वार्टर बोल सकते हो और लास्ट तीन सालों से अच्छा प्रॉफिट शो कर रही है बुक्स में, ठीक है भाई। तो बने रह सकते हो, लेकिन हाँ छः सात रुपये में तो एक बार स्टॉक आ सकता है, तो वहाँ पर एक बार आपको डेफिनेटली बाय करके चलना चाहिए। बाकी बाय करने का तरीका आपको पता ही है, जब तक वहाँ पर कोई प्राइस एक्शन नहीं होता है तो हमें बाय बिल्कुल नहीं करना चाहिए। तो ये छोटा सा अपडेट था स्टॉक के बारे में, आशा करता हूँ आपको समझ आया होगा। चलो बाय।